मैं चिल्लाती रही, चिल्लाती रही, पर मेरी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं था। एक बार और अबला नारी की इज्जत तार तार हुई। ये मानव जाति कब सुधरेगी? क्या सुधरेगी भी? ये घटना Uttar Pradesh के राजधानी Lucknow की है। एक 18 वर्ष की बालिका जो हजरतगंज के एक स्कूल में टीचर है, अपनी पढ़ाई के साथ ही साथ कुछ बच्चों को ट्यूशन भी पढ़ाती है, के साथ ये घटना घटी। लड़कियों के लिए सुरक्षित माहौल उपलब्ध कराने के दावों की योगी सरकार पर सवाल खड़े कर दिए हैं। एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए आदमी पब्लिक ट्रांसपोर्ट को लेने के लिए मजबूर है। ऐसे में रेप की घटनाएं घटने लगें तो एडमिनिस्ट्रेशन पर सवाल खड़े होने लाजमी हैं। 18 साल की ये लड़की एक बच्चे का ट्यूशन पूरा करने के बाद अपने घर निकली। शाम के पौने सात बज रहे थे। ऑटो रिक्शा पकड़ने के लिए वो चिन्हट फायर स्टेशन के करीब पहुंची। उसके पास एक रिक्शा आकर के रुका, जिस पर वो बैठ गई। रिक्शे वाले के साथ एक और आदमी बैठा हुआ था। चार बाग न जाकर ये रिक्शा दूसरी ओर मुड़ गया, एक अंधेरी जगह पर। लड़की चिल्लाई, पर उसकी सहायता के लिए वहां कोई नहीं था। दोनों ने उस बच्ची का तीन घंटे रेप करने के बाद कुछ दूर ले जाकर उसे रिक्शे से नीचे ढकेल दिया। किसी तरह से वो लड़की क्रॉसिंग पर पहुंची और वहां पर खड़ी पुलिस वैन तक पहुंचकर पुलिस वालों से अपनी आप बीती बताई। पुलिस एक्शन में है, एक आरोपी को गिरफ्तार किया जा चुका है, पर उस लड़की का क्या जिसकी इज्जत लुट गई और इतने दर्दनाक लम्हों से गुजरी।